हिंदू धर्म में नवरातरी का पर्व विशेश महत्व रखता है नवरातरी में माता दुर्गा की पूजा और आराधना की जाती है नवरातरी के नौ दिनों में माता रानी अपने भक्तों की बीच निवास करती है और इस दोरान उनके नौ स्वरूपों की पूजा की जाती ह इस साल नवरातरी तीन अक्टूबर से शुरू हो रहे हैं। भक्तों का मानना है कि इन दिनों में माता दुरुगा की आराधना करने से वो प्रसन्न होती है और अपने भक्तों को मन चाहा प्रदान देती है। ताकी पूजा विद्य विधान के साथ और सही तरीके से की जा सके। इसमें क्या-क्या शामिल है पहले ये जान लेते हैं। माता-राனी को महंदी अर्पित करें। पाईल से मा के चरुनों को सजाएं। गुलाः या मौग्रा की फूलों से बना गजर्रा लगाएं। मातारानी के हादों में लाल चूडियां पहनाें। मातारानी को लाल रंग की गोटेदार चुनरी अर्पित करें मातारानी के माथे पर लाल बिंदिया लगाएं मातारानी के नेत्रों में काजल लगाएं माथे पर मांग टीका सजाएं कानों को जुमके से सजाएं नत लगाने से मातारानी के सुन्दर्ता जलकती है, पाउ में बिच्वा पहनाए, मातारानी को बाजू में बाजू बंद पहनाए, कमर में कमर बंद बांदे, मातारानी को मंगल सूत्र अर्पित करे, मातारानी की मूर्ती की वस्तरों के लिए लाल रंग का लहंगा उत्तम है, माता रानी का श्रिंगार करने के लिए सबसे पहले चौकी की स्थापना करे, चौकी को गंगाजल से पवित्र करे और फिर उस पर पीला या लाल कपड़ा बिछाएं इसके बाद माता रानी की मूर्ती को स्थापित करे और उनका श्रिंगार करे, श्रिंगार करते समय कुछ बातों का विशेश ध्यान देना जरूरी होता है और वो क्या है आईए आपको बताते हैं मातारानी को लाल रंग बेहद पसंद है, श्रिंगार में लाल रंग का इस्तमाल करना शुब होता है, गुलाब या मोगरा की फूलों का प्रियोग करें क्यूंकि ये मातारानी को सबसे प्रिय है, श्रिंगार करते समय काले रंग का एकदम भी इस्तमाल ना करें नवरात्री मातारानी के प्रती भुक्ती का प्रतीक है। मातारानी के फिंगार और पूजा अर्चना से भक्तों को जीवन में सुख सम्रिधी और श्रांती मिलती है। इस साल नवरात्री का पर आपके जीवन में खुशी और सम्रिधी लाएगा। हम आशा करते हैं मातारानी क आशिरवाद आप पर सदा बना रहे आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कॉमेंट करके जरूर बताएं और ऐसी ही वीडियो के लिए देखते रहे लोकली टीन